नमस्कार दोस्तों, कैसे हो आप लोग? फिर से स्वागत है आपका मेरे YouTube चैनल में। दोस्तों, इस वीडियो में हसन निसार का बड़े दिन बाद वो पुराना रूप दिखा है जिसके कारण वो भारत में इतने ज़्यादा फेमस थे और भारत में उनकी फ़ैन फॉलोइंग थी। तो हसन निसार ने फिर से वही लहजा और वही उसी तरीके से बातें करनी शुरू कर दी हैं जिस तरीके से वो इमरान खान की गवर्नमेंट आने के पहले करते थे। अब वो चाइना पर भी बात कर रहे हैं, सऊदी अरेबिया पर भी बात कर रहे हैं और इसराइल पर भी बात करते हैं। तो चलिए दोस्तों, बिना किसी देरी के पहले वीडियो को देखते हैं। वीडियो के देखने के बाद वीडियो के बारे में करते हैं बात।
With Hassan Nisar साहब और बड़ी इंटरेस्टिंग बातें जो है हमारी चल रही हैं so let's continue international front पे आ जाएं क्योंकि वहां पे भी काफी चीजें जो हैं वो हो रही हैं जो बहुत हमारे लिए बहुत जरूरी हैं। अगर अब बात की जाए जो यूएई का मसला चल रहा है, जिस तरह हमारे लोग जो हैं वो वापस भेजे जा रहे हैं, तो उसको आप किस तरह जो वाप, लोग वापस तो नहीं भेजे जा रहे, जो वीजा का जो मसला हुआ है, जो नए वीजा वो इशू नहीं हो रहे और हम आ रहे हैं जो उस हवाले से अभी कुछ दिन पहले जनरल अमजद शोएब साहब का एक मैं उन्होंने व्लॉग किया तो मैं सुन रही थी, उसमें बात की गई कि घुमा फिरा के ये बात भी जो है वो इसराइल से जो है वो जोड़ी जा रही है और ये भी एक तरह से जो है वो प्रेशर है हम पे। सर आपसे जानना चाहूंगी कि खान साहब से अभी जब पूछा गया इस हवाले से एक टॉक शो एक इंटरव्यू में, तो उन्होंने कहा ये मुझसे सवाल मत पूछिए इसराइल को कबूली के कबूल करने के हवाले से, जब हम खुद माशी तौर पे स्ट्रांग हो जाएंगे ये मुझसे तब सवाल पूछिएगा। जितनी डिपेंडेंसी है हमारी रिमिटेंसेस पे, अगर आप इस क्वार्टर की सिर्फ देख लें तो सऊदी अरेबिया से 2.7 बिलियन आई है, यूएई से 1.9 बिलियन आई है। आप समझते हैं कि हम ये प्रेशर सस्टेन कर पाएंगे जो हमारे पे डाला जा रहा है vis-a-vis इसराइल?
अच्छा, आप इसको in terms of pressure, in terms of money देख रहे हो। मैं मेरे जहन में कुछ और तरह के सवाल उठते हैं। अपनी कम इल्मी की वजह से मैं कभी कभी सोचता हूँ, और ये बहुत से लोगों ने बात की है, मैं I am not the only one who is asking कि आप दरूद भेजते हो आले इब्राहिमा, तो तो आले इब्राहिम है, इंडिया तो नहीं है। अच्छा, तो मसला मतलब क्या, what is your problem? आपने हिंदुस्तान को तो तस्लीम किया हुआ है। दूसरी बात यह है कि आपके तस्लीम करने न करने से इसराइल की सेहत पे पहले को फ़र्क पड़ा है, आज पड़ रहा है। आप तस्लीम करते हो नहीं करते हो, आप प्रेशर ले सकते हो नहीं ले सकते हो, वो तो बात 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 की बातें हैं ना। कोई लॉजिक होती है, कोई रैशनल है, कोई दलील है, कोई तुक है। ये नेक्स्ट डोर है कश्मीर। देखो आप देखें डॉक्टर मारिया, हम तो एक गली में इकट्ठे नहीं है यार। हम खुद फॉरगेट अबाउट द ये जो उम्मा और ये आलम इस्लाम, उसको भूल जाओ। मुझे ये बताओ, कोई ईद याद है जो हम सबने इकट्ठी की हो?
नहीं।
अजानें आपकी ओवरलैप करती हैं, या तो मेरी और आपकी अजान में एक फ़र्क हो कोई एक घंटे का, नहीं।
एक दूसरे पे। What is this? ये उसकी मस्जिद है, ये उसकी मस्जिद है। मस्जिद तो जहाँ सजदा दे ले इंसान, मैं अपनी स्टडी में इधर अभी सजदा दे लूँ, यही मस्जिद है। जब मैं सजदे में हूँ जब तक तो ये ये मस्जिद है, लेकिन नहीं, ये डॉक्टर मारिया की है, ये Hassan nisar की है, ये गामे की है, ये माजे की है, ये फलाने की है। तो हम कभी गिरबानों में भी झांक लें, कोई हर्ज नहीं। रियलिस्टिक होने में, लॉजिकल होने में, तफक्कुर तदब्बुर में कोई एक, ये कुरानिक विजडम है, हुक्म है हमें सोच विचार का। आप सुन लें एक एक सेकंड के लिए, ज़रा रुक लें, थोड़ा ठिठक के सोचें कि क्या व्हाट्स गोइंग ऑन। जिस मुल्क में बच्चे को खुराक खालिस ना मिल सकती हो सवाए उनके जो उसे अफोर्ड कर सकते हैं, जो केमिकल्स वाले दूध पे बच्चे जिंदा हैं, मैं देखें ये हम उन्हें तस्लीम, अच्छा अभी ना करो तस्लीम तुम, अब मुझे कहना यहूदी एजेंट है, कोई शर्म हया। एक लॉजिक है यार, एक लॉजिक के साथ उसका आप जवाब दे दो। दबाव आएगा, फलां आएगा, नहीं वो दबाव शबाव को तो मारो गोली। मुझे घर बैठे एक बात समझ नहीं आती, हिंदुस्तान ये फलाना ढमकान, ये जो कुछ भी है, जो उनका रवैया है, जो उनका सलूक है अपनी अकलियतों के साथ, मुसलमानों के साथ, वो तो तस्लीम किया हुआ है आपने। ये मेरी समझ से बाहर हैं कुछ बातें। कश्मीर पे जी हमारा वो यूं हो जाएगा, अगर हम यूं कर लेते हैं तो यूं हो जाएगा, अच्छा अभी यूं कर लो या यूं कर लो। ओ भाई ग्राउंड रियलिटी क्या है, लगे रहो। अच्छा यार बात सुनो, मुझे माफ़ कर देना, आप सेंसर कर लेना। जो हमें लीगल, कॉन्स्टिट्यूशनल, ग्लोबल, फलाना हर एतबार से जो हमें मिला था वो तो आधा हम गवा बैठे हैं। कोई लॉजिक है? मुझे समझा दें, मैं सीखने के लिए, मैं जानने के लिए, मैं एजुकेट होने के लिए ये बात कर रहा हूं। हाँ, मैंने तो कभी किसी यहूदी से मुलाकात भी नहीं की जिंदगी में, लेकिन मैं please I I I only want to know. ये सुकूत ढाका मैंने किसी और कॉन्टेक्स्ट में भी मिसाल दी है कि हमें तो वो याद नहीं रहा, ये हमारी याददाश्तें हैं जो आपको बाकायदा मिला हुआ था, रिकग्नाइज था, को दो सवा दो अशरे कोई प्लस माइनस साथ भी रहा, वो आप वो तो नहीं है आज। तो प्लीज बी रियलिस्टिक। हकीकत पसंदी बहुत बड़ी नेमत है। अभी अगर अगर ख्वाबों की दुनिया में रहना है और इंतज़ार करना है कि जब तक वो बिल्कुल ही कोई आपकी कनपटी पे, इसका क्या मतलब, व्हाट इज द इशू? जो साथ हैं, जहां से इस्लाम ने जन्म लिया, जहां वो तुलू हुआ, जहाँ महव इस्तराहत हैं, हमारी जिंद जान उन पर कुर्बान, जहाँ वो मौजूद हैं, वो लोग किस तरह बिहेव कर रहे हैं, वो हमसे ज़्यादा रियलिस्टिक होंगे, मुझे नहीं पता। वो नहीं, हम ठेकेदार हैं। कमाल है। मेरी समझ में ये बात आ नहीं, मैं इसलिए कह रहा हूं कि आपको फिर कोई जी
कता कलामी की माफ़ी अगर चाहूँ हसन साहब, अगर एक चीज़ मैं आपने जो अभी जो सऊदी अरेबिया का आपने एग्जांपल दिया और आपने कहा वो लोग जहाँ जहाँ से इस्लाम जो है वो तुलू हुआ, ये मुझे बताइए कि वहाँ भी तो कश्मकश हम देख रहे हैं, वहाँ भी प्रॉब्लम उनकी भी इसी तरह आ रहा है कि जी अगर इवन जो ये मोहम्मद बिन सलमान है उनसे मंसूब किया जा रहा है बयान उनका कहा जा रहा है कि जी उन्होंने कहा कि अगर मैंने कबूल कर लिया, इसराइल को मैंने कबूल कर लिया तो मुझे शायद असैसिनेट कर दिया जाए, मेरे अपने अंदर से लोग जो हैं वो असैसिनेट कर दें।
जी जी
ये कश्मकश तो वहां पर भी चल रही है। तो मैं ये मैं और जी आपसे मैं जानना चाह रही हूँ, आप क्या समझते हैं, क्या आप, आप समझते हैं कि इसमें हमारा फायदा है, हमें कर लेना चाहिए क्योंकि यूएई ने कर लिया, बाकी जो है वो इस्लामिक ममालिक उन्होंने कर लिया, आपका ख्याल है हमें कर लेना चाहिए, एक्सेप्ट कर लेना चाहिए?
हाँ। नहीं, पहली बात यह है कि आपके यहाँ तो फसादी और शोरशी तो वो तो खिलाफत राशिदा में भी मौजूद थे, सो एक एलिमेंट तो हमेशा होता है, ये कौन सी नई बात है? असैसिनेशंस हुई उस ज़माने में भी, इस तरह के शर पसंद या मुनाफिक ये वो सारे, या दिमाग चला हुआ है जेनुअनली, ना वो बंदा शर पसंद है, ना वो मुनाफिक है, ना कुछ भी, लेकिन उसकी अपनी अकल जिस तरह काम कर रही है वो उस तरह बिहेव कर रहा है, वो और बात है। और दूसरी बात ये है डॉक्टर साहब, मैं कौन होता हूँ मशवरे देने वाला, बताने वाला? मैं तो I am a student, मैं तो सवाल पूछ रहा हूँ, उसका कोई मुझे मंतकी जवाब दे दे। अल्लाह अल्लाह खैर सलाम, मेरा कोई ज़ात का प्रॉब्लम है, मैं उम्र के उस हिस्से में हूँ जहाँ आज हूँ कल नहीं हूँ, ख़त्म हो गई बात। जो एक नेचुरल एक प्रोसेस होता है, मैं शायद इस तरह की बात चालीस पचास साल की उम्र में ना करता जो मैं आज कर रहा हूँ।
तो दोस्तों हसन निसार साहब का आपने वीडियो देखा। हसन निसार साहब हालांकि पिछले कुछ समय से, मतलब जब से इमरान खान गवर्नमेंट आई थी, काफ़ी बदले बदले दिख रहे थे और वो इस तरीके की बात कर रहे थे जैसे कि वो आप समझ सकते हैं जैसे कि एज़ यूजुअल हर पाकिस्तानी आर्मी जनरल या मौलाना या मुल्ला करता है, उस तरीके की बात हसन निसार साहब कर रहे थे। लेकिन पिछले कुछ समय से शायद फिर से वो पुराने रूप में वापस आए और उन्होंने, आपने देखा उन्होंने चाइना के बारे में खुलकर बात की, चाइना की कॉलोनी, सी पैक, ये वो, और उन्होंने इसराइल को लेकर जो कमेंट किए उन्होंने, आपने क्लियरली सुना कि हसन निसार साहब कह रहे हैं जब अरब अरब सऊदी अरब के लोग इसराइल को कंसीडर करने के लिए तैयार हैं, यूएई के लोग कंसीडर करने के लिए तैयार हैं, तो आप कौन होते हैं जहां से इस्लाम निकला? जो लोग इस्लाम सबसे पहले जो मुसलमान थे, मतलब सबसे पहले दुनिया में मुसलमान आए थे, वो लोग कंसीडर करने के लिए तैयार हैं, तो आप कौन होते हैं, आप कब बने मुसलमान? हसन निसार ने इस तरीके की बातें इस वीडियो में करी। आपको पता होगा दोस्तों, सऊदी अरेबिया के प्रिंस मोहम्मद बिन सलमान ने अभी कुछ दिन पहले सीक्रेट तरीके से इजरायली प्राइम मिनिस्टर नेतन्याहू से मुलाकात की थी, जिसके बाद से ये खबर सो, सोशल मीडिया पर और पाकिस्तानी मीडिया पर काफ़ी छाई हुई थी। हालांकि ये ऑफिशियल मुलाकात नहीं थी, इसे बहुत दबाने की कोशिश की गई, लेकिन ये लीक कर गई ये बातें और पता चल गई। पाकिस्तान इस खबर को लेकर इतना चिंतित है जैसे पाकिस्तान को पता नहीं क्या हो जाएगा। पाकिस्तान अगर सऊदी अरेबिया ने इसराइल को कंसीडर कर लिया तो पाकिस्तान में पता नहीं जैसे भूचाल आ जाएगा। और इसके बाद पाकिस्तान में ये बातें भी हो, होने लगी कि अगर सऊदी अरेबिया इसराइल को कंसीडर करता है तो पाकिस्तान कैसे पीछे रहेगा, पाकिस्तान को भी करना पड़ेगा। हालांकि आपको पता होगा ऐसी बातें जो कोई भी पाकिस्तान में करता है तो उसके खिलाफ फतवे निकल जाते हैं। जैद हामिद ने कुछ दिन पहले बोला था, मुशर्रफ ने ऐसी कुछ बातें करी थी, लेकिन उसके बाद मुशर्रफ शांत हो गया। अगर ऐसी कोई बात करेगा तो उसका सर धड़ से अलग कर दिया जाएगा। इसराइल को कंसीडर हम तब तक क़यामत तक नहीं करेंगे, जैद हामिद ने ऐसा कुछ बोला था। लेकिन आपने हसन निसार साहब को सुना, हसन निसार ने क्लियरली बोला जब अरब अरब के लोग कंसीडर कर रहे हैं तो आप कौन होते हैं, आपको और इसराइल को कंसीडर ना कंसीडर करने से इसराइल को कोई भी फ़र्क नहीं पड़ने वाला है। ऐसा हसन निसार साहब ने इस वीडियो में बोला। इसराइल की और अच्छी बॉन्डिंग होगी इंडिया के साथ, इंडिया के साथ बहुत सारे technology sharing, agriculture sharing, defence में शेयरिंग, education में शेयरिंग होगी, तो आप पीछे ही रह जाएंगे। और आपको क्या उम्मा शुम्मा का लीडर बनने का शौक चढ़ा है, ये कुछ भी नहीं है, ऐसा हसन निसार साहब ने इस वीडियो में बोला। ऐसी बात है वो पिछले तीन चार साल पहले करते थे, बाकी तीन चार साल बाद से उनका ये सब शौक ख़त्म हो गया था। आपने देखा था वो इन्वेडर्स की तारीफ़, ये वो अपने आप को खुद तुर्की समझने लगे थे, लेकिन अब शायद वो फिर से फॉर्म में लौट रहे हैं, वो पुराने वाले जिस फॉर्म के लिए इंडियंस उन्हें काफ़ी लाइक करते थे। तो अब कोशिश करते हैं इसी तरीके के अगर हसन निसार साहब की वीडियो आते हैं तो आपके लिए कंटिन्यूसली।